अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, हेलो गाइस। आज मैं शेयर करने वाली हूँ HSG test के बाद ये सब चीज़ें होना नॉर्मल होता है या अबनॉर्मल होता है। HSG test kya hota hai, इसे कैसे किया जाता है, ऑलरेडी मैंने डिटेल वीडियो अपलोड किया है, आप चेक कर सकते हो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्या HSG test के बाद Bleeding होना नॉर्मल होता है? हाँ जी, HSG test के बाद थोड़ी बहुत सी Bleeding हो जाती है, क्योंकि डाई इंसर्ट करने के वजह से Bleeding होती है, वो नॉर्मल बात है। अगर हद से ज़्यादा Bleeding होने लगे तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करें। क्या HSG test के बाद सेक्सुअली एक्टिव हो सकते हैं? जैसे ही आपका टेस्ट हो जाएगा आपको पेन रहेगा। वैसे तो डॉक्टर टेस्ट के दो दिन बाद सेक्सुअली एक्टिव होने के लिए कहते हैं, लेकिन कुछ पेशेंट्स को हद से ज़्यादा पेन होने की वजह से डॉक्टर्स पेशेंट के हिसाब से सजेस्ट करेंगे दो दिन या फिर चार दिन बाद। जो भी हो आप पहले डॉक्टर से पूछ लेना, उसके बाद आगे का प्लान आप कर सकते हो। क्या HSG test के बाद कंसीव हो सकते हैं? जी बिल्कुल हो सकते हैं। अगर आपके फिलोपियन ट्यूब्स में कोई ब्लॉकेज नहीं होगा तो आप कुछ टाइम बाद कंसीव हो जाओगे। उसके लिए भी थोड़ा बहुत टाइम लगता है। कुछ पेशेंट्स बहुत जल्द कंसीव हो जाते हैं, कुछ पेशेंट्स को टाइम लगता है। अगर आपके फेलोपियन ट्यूब्स में ब्लॉकेज होगा तो आप कंसीव नहीं हो पाओगे। उसके लिए आपको डॉक्टर ट्रीटमेंट देंगे, आपको ट्रीटमेंट लेना होगा। ऐसा नहीं है कि आपने HSG test करवाया और आप कंसीव हो जाएंगे। कंसीव तभी होंगे जब कोई ब्लॉकेज नहीं रहेगा। आपने HSG test करवाया, फेलोपियन ट्यूब्स में ब्लॉकेज बता रहा हो रिपोर्ट्स में, तब आप ये सोचने लगे कि मैंने तो HSG test करवाया है तो मैं कंसीव हो जाऊंगी, लेकिन ये गलत है कि आप HSG test करवाने से कंसीव नहीं होंगे। अगर ब्लॉकेज हो तो आपको ट्रीटमेंट लेना होगा, तभी जाकर आप कंसीव हो सकते हो। ऐसा नहीं होता है कि HSG test करवाने से कंसीव हो जाएंगे, वो सिर्फ ब्लॉकेज है या नहीं ट्यूब्स चेक करने के लिए होता है। क्या HSG test के बाद कोई और टेस्ट करवाना होता है? अगर आपके रिपोर्ट्स नॉर्मल आएंगे, फेलोपियन ट्यूब्स में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, तो आपको इसके बाद कोई टेस्ट नहीं करवाया जाएगा। अगर आपके फेलोपियन ट्यूब्स में ब्लॉकेज इस तरह से रिपोर्ट में आता है तो आपको दूसरे टेस्ट भी करवाएंगे। डॉक्टर्स आपको सजेस्ट करेंगे कौन-कौन से टेस्ट करवाना होगा आपको। क्या HSG test with anaesthesia कर सकते हैं? अनेस्थेशिया के साथ HSG test करते हैं, लेकिन पेशेंट का मूवमेंट सही नहीं होता है और डॉक्टर्स को बहुत सारी दिक्कत होती है। इसीलिए हर कोई डॉक्टर पहले यही सजेस्ट करेगा कि विदाउट अनेस्थेशिया HSG test करेंगे, उस तरह से करने से टेस्ट जल्दी हो जाता है और रिपोर्ट्स भी बहुत अच्छे से आ जाते हैं। अनेस्थेशिया से करने से रिपोर्ट्स अच्छे से ही आएंगे, लेकिन थोड़ी बहुत सी दिक्कत होती है। क्या HSG test के लिए खर्चा ज़्यादा होता है? आप बिना अनेस्थेशिया के HSG कराओगे तो खर्चा ज़्यादा नहीं होता है, दो तीन हज़ार होता है। अगर आप अनेस्थेशिया के साथ कराओगे तो आपको पाँच छः हज़ार तक भी हो सकता है, लेकिन वो हॉस्पिटल्स के ऊपर डिपेंड होता है। हर जगह के हॉस्पिटल्स अलग होते हैं और उसका प्राइस भी अलग होता है। HSG test कौन सी एज में करवाना चाहिए? HSG test करवाने के लिए कोई एज नहीं होती है। जब आप कंसीव होने के लिए नेचुरली ट्राई कर रहे हो लेकिन आप कंसीव नहीं हो पा रहे हो, आपने सब टेस्ट करवाए हैं, सब नॉर्मल है, उसके बावजूद भी आप कंसीव नहीं हो पा रहे हो, तब डॉक्टर आपसे ये सजेस्ट करेंगे कि आपको HSG test करवाना है, तभी जाकर आपको HSG test करवाना होगा। बिना डॉक्टर के सजेशन के HSG test नहीं करवाना चाहिए। आप सभी के डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। उम्मीद करती हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।